Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, ये एक रिमाइंडर वीडियो है। NEET 22 application form fill करने की लास्ट डेट फिफ्टींथ ऑफ मई 22 है। इसमें फिफ्टींथ मई को रात 9 बजे तक registration कर सकते हैं और रात ग्यारह बज के पचास मिनट तक fees का पेमेंट कर सकते हैं। आप NEET 22 का एग्जाम देना चाहते हैं और अभी तक किसी कारणवश फॉर्म फिल नहीं कर पाए हैं तो आज ही फिल कर दें, क्योंकि अब अभी समय नहीं बचा है और नहीं application form की डेट आगे एक्सटेंड होने की पॉसिबिलिटी है, क्योंकि ये ten days near by already extend हो चुकी है। करेक्शन विंडो फिफ्टींथ मई के बाद स्टार्ट होगी। हालांकि अभी करेक्शन के लिए डेट जारी नहीं हुई है, लेकिन ये application form की डेट ओवर होने के बाद जल्द ही जारी हो जाएगी। जिन कैंडिडेट की फॉर्म फिलिंग के दौरान मिस्टेक हो गई है वो करेक्शन कर सकते हैं। करेक्शन सभी फील्ड में अवेलेबल होता है, इसलिए किसी भी स्टूडेंट को टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। अगर आपने अभी तक NEET 22 का application form फिल नहीं किया है तो application form फिल कर दें, registration की fees पेड कर दें और उसके बाद में कंफर्मेशन पेज का प्रिंट ले लें, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि स्टूडेंट application form तो फिल कर देता है, लेकिन application form की fees के बारे में ये सोचता है कि हम बाद में डिपॉजिट कर देंगे और बाद में डेट निकल जाती है, पता नहीं लगता है और बाद में ऐसा कोई ऑप्शन नहीं बचता है fees डिपॉजिट करने का। तो आप समय से application form फिल कर दें, fees डिपॉजिट कर दें और कंफर्मेशन पेज का प्रिंट ले लें। इसलिए मैंने यह समझ के ये वीडियो बनाया है कि किसी भी स्टूडेंट का application form नहीं छूट जाए, क्योंकि इसके बाद कोई अपॉर्चुनिटी नहीं है स्टूडेंट के लिए, आगे कोई ऑप्शन नहीं है। एक बार नीट का फॉर्म छूट गया, उसके बाद में इस साल के लिए medical कोर्सेज में admission के लिए कोई ऑप्शन नहीं बचता है। जैसे ही करेक्शन विंडो ओपन होगा मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा कैसे कैसे करेक्शन करना है, ये भी मैं आपको अपडेट दे दूंगा। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।